दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Realme की तरफ से आने वाले कुछ बेस्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे, जिसे आप 12,000 से लेकर 16,000 के बीच में बाय कर पाएंगे। यूं तो आपको इस प्राइस रेंज में भी ढेरों सारे Realme के स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे, लेकिन उन सभी में से पांच जो सबसे अच्छे स्मार्टफोन थे उन्हीं स्मार्टफोन के बारे में हमने आपको बताया है। बाकी मैं आपको इन पांचों स्मार्टफोन के डिटेल स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूं विद प्रोज एंड कॉन्स, ताकि आपको अलग-अलग वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। और क्योंकि ये सारे स्मार्टफोन सेम ही ब्रांड का होगा, तो हमने इन पांचों स्मार्टफोन को प्राइस एंड ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर रैंकिंग किया है। तो गाइज हम शुरू करेंगे लास्ट के नंबर से, नंबर फाइव से। और नंबर फाइव पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, ये फोन इस लिस्ट का सबसे सस्ता फोन होने वाला है। जी हाँ, इस फोन का नाम है Realme Narzo 50। अगर आपका बजट बारह से तेरह हज़ार के आसपास है और आपको चाहिए Realme की तरफ से कोई सा एक ऐसा स्मार्टफोन जो कि गेमिंग के लिए अच्छा हो और कैमरा परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक हो, तो ये फोन आपके लिए अच्छा रहेगा। क्या कुछ फीचर्स मिलता है, चलिए जल्दी से जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज काफी अच्छा है, टेक्सचर डिजाइन दिया गया है, कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। 8.5 mm की थिकनेस है एंड 194 ग्राम वेट है। तो ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी सही देखने को मिल जाएगा आपको। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो ट्रिपल स्लॉट का ऑप्शन अवेलेबल है, मतलब दो फोर जी सिम और एक मेमोरी कार्ड सेम टाइम पर लगा सकते हैं। सिंगल स्पीकर दिया गया है और इसकी आउटपुट अच्छी है और बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। Out of the box Android 11 के साथ आता है, बेस्ड ऑन Realme UI 2.0। हाँ, UI के अंदर थोड़े बहुत ब्लोटवेयर तो होगा ही। बात करें कुछ मेन फीचर्स के बारे में, तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी और साथ में ही 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। नॉर्मल यूजेस में एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फोन आपको। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में आपको मिलता है 6.6 इंचेस की full H D plus I P S display, जो कि 120 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट के साथ आता है और 600 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले आपको अच्छा मिलता है। बारह से तेरह हज़ार के आसपास बहुत ही कम ऐसे फोन है जिसमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट मिलता है, तो डिस्प्ले वाइज अच्छा रहेगा। कैमरा के बारे में बात करें तो रियर साइड में तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और बाकी दो और कैमरे मिल जाएंगे टू टू मेगापिक्सल के, जो कि मैक्रो और डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, इस कैमरे से भी फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। Overall camera performance decent type का मिलने वाला है आपको, अच्छे लाइटिंग कंडीशन में सही परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी सिक्स वाला four G chipset, twelve N M base processor है। इसके साथ ही U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो परफॉर्मेंस में ये फोन अच्छा रहने वाला है।
नॉर्मल यूजर्स में ज़्यादा लैग और जिटरिंग इशू देखने को नहीं मिलता है। आराम से आप कैजुअल लेवल की गेमिंग भी कर सकते हैं। लास्टली कनेक्टिविटी के बारे में बात कर लेते हैं तो 5G का सपोर्ट तो है नहीं, डुअल 4G VoLTE के साथ आता है, 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है और ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है। फाइनली प्राइसिंग के बारे में बात करें तो चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी स्टोरेज के लिए लगभग साढ़े बारह हज़ार रुपये देने होंगे। सेल वगैरह के दौरान ये फोन आपको दस से ग्यारह हज़ार के बीच में भी मिल सकता है। सभी स्मार्टफोन के best buy link view product tab में मिलेगा, तो देख लीजिएगा। ये रहे इस फोन के प्रोज एंड कॉन्स। चलिए बात करते हैं फोर्थ नंबर के स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर फोर पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन में आपको मिलता है सुपर एमोलेड डिस्प्ले। जी हाँ, इस फोन का नाम है Realme 10 4G। देखा जाए तो इस लिस्ट का सबसे न्यू फोन है ये। बाय द वे क्या कुछ फीचर्स मिलता है चलिए जल्दी से जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो ये फोन कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है, बाकी डिजाइन काफी अच्छा है, आप देख सकते हैं। ओनली एट एम एम की थिकनेस है, मतलब स्लिम है ये फोन एंड 178 ग्राम वेट है, तो वेट भी बहुत कम है। तो डिजाइन वाइज ये फोन काफी कॉम्पैक्ट रहने वाला है। बात करें कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में तो ट्रिपल स्लॉट का ऑप्शन अवेलेबल है, सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर दिया गया है और स्पीकर की आउटपुट अच्छी है। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। Out of the box Android 12 के साथ आता है, बेस्ड ऑन Realme UI 3.0। थोड़े बहुत ब्लोटवेयर वगैरह तो देखने को मिलेगा ही आपको। बात करें कुछ मेन फीचर्स के बारे में तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी और साथ में 33 वोल्ट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप ये फोन आपको ईजिली दे देगा। वहीं अगर हम डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.4 इंचेस की full H D plus super AMOLED display, 90 hertz refresh rate के साथ आता है और साथ में ही 1000 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस भी दी गई है। तो डिस्प्ले वाइज ये फोन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। एमोलेड पैनल होने की वजह से कलर्स वगैरह काफी अच्छे दिखते हैं और साथ में ही डिस्प्ले काफी ब्राइट भी है। वैसे अगर हम कैमरा के बारे में बात करें तो रियर साइड में दो कैमरे देखने को मिलेंगे आपको, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है, जो कि डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है और फ्रंट कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो कैमरा वाइज ये फोन भी ठीक ठाक रहेगा, आउटडोर में सही परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। वैसे अगर अल्ट्रा वाइड लेंस होता तो ज़्यादा बेहतर रहता। वहीं अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक हीलियो जी नाइनटी नाइन वाला फोर जी चिपसेट। दोस्तों ये एक अच्छा चिपसेट है, सिक्स एन एम पर बना हुआ है, साथ में U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो परफॉर्मेंस आपको इशू नहीं होगा। डे टू डे टास्क में तो कोई ज़्यादा इशू आएगा ही नहीं, बाकी आप थोड़े बहुत गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो डुअल फोर जी वोल्टी का सपोर्ट मिल जाएगा, four G plus carrier aggregation का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है और ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है। प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं तो चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी स्टोरेज के लिए चौदह हज़ार रुपये देने होंगे आपको और थोड़े बहुत बैंक डिस्काउंट मिल जाएगा, वो आप देख लीजिएगा। तो अगर आपको Realme की तरफ से कोई सा न्यू फोन चाहिए तो इस फोन के साथ आप जा सकते हैं। ये रहे इस फोन के प्रोज एंड कॉन्स।
बात करें तीसरे नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर थ्री पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है इस फोन में आपको मिलता है 5G का सपोर्ट। जी हाँ दोस्तों, इस फोन का नाम है Realme 9i 5G। क्या कुछ फीचर्स मिलता है इस फोन के अंदर भी, चलिए डिटेल में जान लेते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो ये फोन क्लासिक डिजाइन को फॉलो करता है, ऑल्दो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। 8.1 mm की थिकनेस है, मतलब थिकनेस कम है एंड 187 ग्राम वेट है। बाकी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी सही देखने को मिल जाएगा आपको। बात करें कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में तो ट्रिपल स्लॉट का ऑप्शन अवेलेबल है, मतलब दो फाइव जी सिम और एक मेमोरी कार्ड सेम टाइम पर लगा सकते हैं। सिंगल स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट अच्छी है और बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर अवेलेबल है। Out of the box Android 12 के साथ आता है, बेस्ड ऑन Realme UI 3.0। बाकी सॉफ्टवेयर के अंदर थोड़े बहुत ब्लोटवेयर वगैरह तो देखने को मिलेगा ही। बात करें कुछ मेन फीचर्स के बारे में तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी और साथ में ही 18 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। तो बैटरी को चार्ज होने में थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन बैटरी बैकअप अच्छा है। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.6 इंचेस की full H D plus I P S display, साथ में ही नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है और 600 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस दी गई है। तो ओवरऑल डिस्प्ले आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। आईपीएस पैनल होते हुए भी काफी शार्प एंड ब्राइट है डिस्प्ले। कैमरा के बारे में बात करें तो ये फोन ट्रिपल रियर कैमरे के साथ आता है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये मैक्रो कैमरा है और थर्ड कैमरा भी 2 मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। बाकी फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और इस कैमरे से भी फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इस फोन का जो मेन कैमरा है सही परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। एक लाइन में बोलूँ तो कैमरा से आपको ज्यादा निराशा नहीं होगी। बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 वाला 5G चिपसेट। अब ये एक बजट के हिसाब से अच्छा चिपसेट है और साथ में UFS 2.2 वाला स्टोरेज एंड LPDDR4X वाला रैम है। तो परफॉर्मेंस डिपार्टमेंट में अच्छा रहने वाला ये फोन। नॉर्मल यूजर्स में कोई लैग और जिटरिंग इशू देखने को नहीं मिलता है। आराम से आप मीडियम लेवल की गेमिंग कर सकते हैं। कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो सात फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है। प्राइसिंग के बारे में बात करें तो चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी स्टोरेज के लिए पंद्रह हजार रुपये देने होंगे आपको। तो अगर आपको पंद्रह हजार के नीचे रियलमी की तरफ से कोई सा एक ऐसा फाइव जी फोन चाहिए जिसका डिजाइन वगैरह अच्छा हो या फिर ओवरऑल बैलेंस फोन हो तो इस फोन के साथ आप जा सकते हैं। ये रहे इस फोन के प्रोज एंड कॉन्स। चलिए बात कर लेते हैं सेकंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर टू पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये भी एक 5G फोन ही है। तो इस फोन का नाम है Realme Narzo 50 5G। वैसे तो ये फोन पंद्रह हजार के ऊपर ही आता है, लेकिन काफी समय से Realme ने इस फोन का प्राइस कम कर दिया है। अभी ये फोन आपको साढ़े तेरह हजार के आसपास ही मिल जाएगा और इस प्राइस पॉइंट पर ये एक value for money 5G phone है। क्या कुछ फीचर्स मिलता है चलिए जल्दी से जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज ये फोन भी काफी अच्छा है, टेक्सचर फिनिशिंग के साथ आता है, 8.1 mm की थिकनेस है एंड 194 ग्राम वेट है। बाकी ओवरऑल डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी सही है। खैर कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं तो ड्यूल स्टीरियो स्पीकर मिल जाएगा और स्पीकर की आउटपुट अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा आपको। Out of the box Android 12 के साथ आता है, बेस्ड ऑन Realme UI 3.0। और हाँ, थोड़े बहुत ब्लोटवेयर वगैरह तो देखने को मिलेगा ही। तो चलिए अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी और साथ में 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। एक दिन का बैटरी बैकअप ये फोन भी आपको ईजिली दे देगा। वहीं अगर हम डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.6 इंचेस की full H D plus I P S display, 90 hertz refresh rate के साथ आता है और 600 नीट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। तो डिस्प्ले आपको सही मिल रहा है प्राइस के हिसाब से। मूवीज वगैरह के लिए सही रहेगा क्योंकि ड्यूल स्टीरियो स्पीकर भी है। वैसे अगर हम कैमरा के बारे में बात करें तो रियर साइड में दो कैमरे देखने को मिलेंगे आपको, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का है और सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाकी फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और फ्रंट कैमरे से भी 1080p में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इस फोन का जो मेन कैमरा है सही परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। डे लाइट में काफ़ी अच्छे फोटो आ जाते हैं। बाकी फ्रंट कैमरा एवरेज टाइप का रहेगा। परफॉर्मेंस सेगमेंट के बारे में बात कर लेते हैं तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 वाला 5G चिपसेट, जो कि अगेन अच्छा चिपसेट है, और UFS 2.2 वाला स्टोरेज एंड LPDDR4X वाला रैम है। तो परफॉर्मेंस आपको इशू नहीं होने वाला है, काफ़ी कैपेबल चिपसेट है, आराम से आप मीडियम लेवल की गेमिंग भी कर सकते हैं। लास्टली कनेक्टिविटी के बारे में बात कर लेते हैं तो सात 5G बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग भी है और साथ में ही लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.3 वर्जन का सपोर्ट दिया गया है। प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं तो चार जीबी रैम और चौंसठ जीबी स्टोरेज के लिए फिलहाल साढ़े तेरह हज़ार रुपये देने होंगे और थोड़े बहुत बैंक डिस्काउंट भी मिल जाएगा, वो देख लीजिएगा। तो प्राइस के हिसाब से काफ़ी सही फोन है ये। ये रहे इस फोन के प्रोज एंड कॉन्स। दोस्तों बात कर लेते हैं लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर वन पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है, इस फोन को हमने लास्ट वीडियो के अंदर भी कवर किया था। जी हाँ, इस फोन का नाम है Realme Narzo 50 Pro 5G। वैसे तो ये फोन 20 से बाईस हज़ार के बीच में आता है, लेकिन अभी ये फोन आपको सत्रह हज़ार के आसपास मिलेगा। तो ये फोन उन लोगों के लिए होने वाला है जिन लोगों का बजट पंद्रह हज़ार से थोड़ा सा ज़्यादा है। वैसे ये एक कंप्लीट ऑलराउंडर पैकेज है। चलिए जल्दी से जान लेते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज काफ़ी अच्छा है ये फ़ोन, टेक्सचर फिनिशिंग के साथ आता है, ऑल दो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। अच्छी बात यह है कि ये फ़ोन स्लिम है, ओनली एट एम एम की थिकनेस है एंड 188 ग्राम वेट है, तो वेट भी ज़्यादा नहीं है। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो ड्यूल स्टीरियो स्पीकर मिल जाएगा और स्पीकर की आउटपुट काफ़ी अच्छी है। इस फोन में आप दो फाइव जी सिम लगा सकते हैं, लेकिन मेमोरी कार्ड नहीं लगा पाएंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, बायोमेट्रिक के लिए इस फोन में आपको मिलता है in display fingerprint scanner. Out of the box Android 12 के साथ आता है, बेस्ड ऑन Realme UI 3.0।
इस फोन को टू इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा और थ्री इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो बैटरी के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी और उसी को चार्ज करने के लिए 33 वॉट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। एक दिन का बैटरी बैकअप ये फोन भी आपको ईजिली दे देगा। वहीं अगर हम डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.4 इंचेस की full HD plus super AMOLED display जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट दी गई है। 1000 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, तो ब्राइटनेस आपको इशू नहीं होने वाला है। तो प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले आपको बहुत ही अच्छा वाला मिल रहा है और एमोलेड पैनल होने की वजह से कलर्स वगैरह काफ़ी अच्छे दिखते हैं। कैमरा के बारे में बात करें तो रियर साइड में तीन कैमरे देखने को मिलेंगे आपको, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 48 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है, और थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये मैक्रो लेंस है। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है और फ्रंट कैमरे से फुल एचडी में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो ओवरऑल गाइस इस फोन का जो कैमरा परफॉर्मेंस है अच्छा है। डे लाइट में काफ़ी अच्छे फोटो आ जाते हैं, कैमरा से आपको ज़्यादा शिकायत नहीं होगी। बाकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 वाला 5G चिपसेट। अब ये एक बहुत ही अच्छा चिपसेट है, आप जानते ही हैं। फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। UFS 2.2 वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो परफॉर्मेंस के मामले में ये फोन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। कैजुअल यूजेस में तो कोई इशू आएगा ही नहीं। बाकी आप मीडियम टू हाई लेवल की गेमिंग कर सकते हैं आराम से इस फोन से। लास्टली कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो पांच 5G बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट है, वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग भी है और ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। बात करें प्राइस के बारे में तो फिलहाल six G B RAM and one twenty eight G B storage के लिए अराउंड एटीन थाउजेंड रुपीज़ देने होंगे। बट करंटली पाँच सौ रुपये का कूपन मिल जाएगा जिसे आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं अमेजन के ऊपर, और हज़ार से पंद्रह सौ का बैंक डिस्काउंट भी अवेलेबल है। सो इफेक्टिवली इस फोन को आप सत्तर हज़ार के नीचे इजीली बाय कर सकते हैं और इस प्राइस पॉइंट पर काफ़ी सही फ़ोन है ये। ये रहे इस फोन के भी pros and cons. So guys यही थे realme के पांच सबसे अच्छे फ़ोन जिसे आप पंद्रह हज़ार के आसपास बाय कर सकते हैं। प्राइजेस हमेशा फ्लैक्चुएट होती रहती है। बेस्ट वाली लिंक आपको व्यू प्रोडक्ट टैब में मिलेगा तो देख लेना। कुछ भी डाउट और कंफ्यूजन रह गया है तो आप कमेंट कीजिए। वीडियो कैसा लगा अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।